हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक और नए ब्लॉग में। दोस्तों आज हम आपको भारत के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी का घर दिखाने वाला हूं। तो मुकेश अंबानी का जो घर है वो मुंबई के किस लोकेशन पर है, उनका घर का क्या नाम है और दोस्तों मुकेश अंबानी जिस घर में रहते हैं ना, उस घर का प्राइस जान के आप चौंक जाएंगे। तो उनके घर के बारे में और उनके लाइफ के बारे में सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। और अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
दोस्तों ये सामने जो आप आलीशान घर देख रहे हैं यह है भारत का सबसे महंगा घर जो कि मुकेश अंबानी जी का है। दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दूं, मुकेश अंबानी जी का जो ये घर है इस घर का नाम है Antilia. बहुत सारे लोग इनका नाम सुन के जो है इस घर का नाम Antilia क्यों रखा गया, तो अजीब सा नाम है, लेकिन इस नाम रखने के पीछे की भी एक बहुत बड़ी वजह है, वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, तो इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूँ कि मुकेश अंबानी का जो ये घर है Antilia, ये मुंबई में कहाँ पे स्थित है, अगर आप आना चाहते हैं तो कैसे आएंगे, क्योंकि दोस्तों देश के अलग अलग कोने से लोग यहाँ आते हैं और इनके घर के साथ जो है वो फ़ोटो क्लिक करवाते हैं, सेल्फी लेते हैं और इनके घर के आसपास में लोगों की भीड़ लगी हुई रहती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आप मुंबई में रहते हैं तो मुंबई में जो है अपने नियर बाय स्टेशन से जो है आप लोकल पकड़ लीजिए, लोकल ट्रेन, और इसके बाद आपको दोस्तों महालक्ष्मी स्टेशन पे उतरना है। महालक्ष्मी से दोस्तों वो जो है करीब दो किलोमीटर की दूरी पे मुकेश अंबानी का Antilia बिल्डिंग है। वैसे दोस्तों अगर गूगल मैप पे आप Antilia डाल के सर्च करेंगे तो आपको इस घर का लोकेशन मिल जाएगा, उस लोकेशन को आप ट्रैक करके जो है आप यहाँ पर पहुँच सकते हैं। और दोस्तों मुकेश अंबानी के इस घर से सिर्फ 900 मीटर की दूरी पे लता मंगेशकर जी का भी घर है। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको इस घर से जुड़े एक एक चीज़ें आपको मैं बारी बारी से बता देता हूँ। दोस्तों मुकेश अंबानी की गिनती दुनिया के सबसे अमीर लोगों में होती है। उनकी लाइफस्टाइल की तरह ही उनका घर भी बहुत आलीशान है। मुकेश अंबानी के घर का नाम Antilia है और यह मुंबई के कुम्बाला हिल के एरिया में अल्टमाउंट रोड पर स्थित है। दोस्तों जानकारी के लिए एक बार आपको फिर से बता देता हूं कि मुकेश अंबानी के घर से, यानी उनके घर जो Antilia घर है उससे सिर्फ 900 मीटर की दूरी पे लता मंगेशकर का जी का जो घर है वो प्रभु कुंज वो स्थित है। इसे देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी सबसे महंगे घरों में से एक माना जाता है। दोस्तों मुंबई में स्थित मुकेश अंबानी का घर Antilia काफ़ी प्रसिद्ध है और हर रोज़ सैकड़ों हज़ारों की संख्या में लोग इस घर की एक झलक देखने के लिए यहाँ आते हैं और उनके घर के आसपास खड़े होकर फ़ोटो भी क्लिक करवाते हैं। हालांकि सुरक्षा का बहुत ही ध्यान रखा जाता है, इसलिए आप उनके घर के आसपास दो मिनट से ज़्यादा देर तक नहीं खड़े रह सकते हैं। दोस्तों बहुत से लोग मुकेश अंबानी के घर Antilia का नाम सुनकर अचंभित हो जाते हैं, लेकिन यह नाम अटलांटिक महासागर में एक पौराणिक द्वीप के नाम पर घर का नाम Antilia रखा गया है। दोस्तों आलीशान रंगों तथा ताज़े फूलों से शानदार अंदरूनी सजावट वाला Antilia किसी सपनों से कम नहीं है। हर कोने में डिजाइनर फर्नीचर, भव्य कलाकृति और भव्यता से इसे अपने आप में बेहद खूबसूरत और आकर्षक बनाती है। मुकेश अंबानी के घर की कीमत आज के समय में अगर देखा जाए तो पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए आंकी गई है। दोस्तों चार लाख वर्ग फुट में फैले इस महलनुमा घर में सत्ताईस मंजिलें हैं, जिनमें तीन फ्लोर पर हेलीपैड की सुविधा है, छः फ्लोर पर कार पार्किंग, हैंगिंग गार्डन, तीन मंजिलें, एक मंदिर, पचास लोगों की बैठने की सुविधा वाला एक निजी सिनेमाघर, एक सपा, एक आइसक्रीम पार्लर तथा एक स्नो रूम भी शामिल है। दोस्तों, मुकेश अंबानी और उनके बेटे को कार काफ़ी पसंद है, ऐसा आप कारों के प्रति उनके लगाव को देखकर समझ सकते हैं। घर की छह मंजिलें पार्किंग के लिए अलग रखी गई है और यहाँ एक साथ कुल मिला के जो है एक सौ अड़सठ कार पार्क की जा सकती है। इस घर का निर्माण मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी की देखरेख में एक ऑस्ट्रेलियाई कंपनी के द्वारा किया गया। Antilia का निर्माण 2004 में शुरू हुआ था और इस सत्ताईस फ्लोर वाली विशाल हवेली को पूरा करने में छः साल का समय लगा। 2010 में इमारत बन के जो है पूरी तरीके से तैयार हो गई थी। हालांकि कुछ वास्तु दोष के कारण अंबानी परिवार कुछ समय तक इसमें रहने से हिचकिचाता रहा। वे तब तक हब पैरेड में अपने माता-पिता के घर सी विंड्स में रह रहे थे। आखिरकार 2011 से अंबानी परिवार Antilia में रहने लगा। कुछ पुजारियों द्वारा घर में दस दिनों तक गृह प्रवेश पूजा की गई, जिसके बाद अंबानी परिवार रहने लगा। अगर दोस्तों ये जानकारी और ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।